सूडान भुखमरी की चपेट में है। सबसे ज़्यादा खतरे में हैं बच्चे। सूडान लंबे समय से गरीबी के कारण होने वाले कुपोषण को झेल रहा है, लेकिन गृह युद्ध के कारण देश के कई हिस्सों में भुखमरी के हालात बन गए हैं।
So you have
इस वार्ड को आपने अभी बड़ा किया?
हाँ, हमने इसे दो दिन पहले ही बड़ा किया। इस वार्ड में हमने 35 और बिस्तर लगाए हैं। अब यहाँ कुल नवासी बिस्तर हो गए हैं।
नवासी बिस्तर।
Yes. How many times?
युद्ध के दौरान कितनी बार वार्ड को बड़ा करना पड़ा?
इस वार्ड को चार बार बड़ा किया गया है। अब मरीजों को खाने की कमी हो रही है। वो ऐसे इलाकों से आए हैं जहाँ खाना बहुत महंगा है। ये बहुत तनाव में हैं।
Very expensive or very scarce.
कुपोषण की गंभीर स्थिति है। ये जगह उन बच्चों के लिए है जो मौत के करीब हैं। सुलेमान दो साल के हैं। यहाँ उन्हें इलाज मिल सकता है, लेकिन ऐसे ज़्यादातर मामले संघर्ष वाली जगहों पर होते हैं जहाँ इलाज नहीं मिल पाता। हिंसा में शामिल दोनों पक्षों ने मदद रोकी हुई है। बंदिशें अब कम हुई हैं, लेकिन काफ़ी नहीं हैं। ओम्दुरमान में बाकी जगह खाने की तलाश काफ़ी जल्दी शुरू हो जाती है। एक स्थानीय संस्था नाश्ता देने वाली है। दरवाजे खुलने से पहले ही यहाँ लंबी कतारें लग जाती हैं। ये नाजी अब्दुल्ला के लिए अभी पहला ही पड़ाव है। उन्होंने मुझसे कहा,
تشيل تاخد معونك في تكية فول وعيش.
मैं यहाँ पर अपने बच्चों के लिए खाना लेने की उम्मीद में आता हूँ। फिर मैं किसी काम की तलाश में निकल जाऊँगा ताकि मैं कुछ पैसे कमाऊँ और उनके लिए रोटी खरीद सकूँ।
مع ناس العتالة تعتل تطلع حق العيش ترجع لأولادك.
इन्हें कम्युनिटी किचन कहा जाता है। पूरे देश में इस तरह के कई किचन शुरू किए गए हैं। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि उसके पास ज़रूरत के मुकाबले सिर्फ एक तिहाई फंड है। तो यहाँ सूडानी लोग ही सूडानियों की मदद कर रहे हैं। बुजुर्गों और विकलांगों को पहले आने दिया जाता है। हर शख्स को बीन्स और ब्रेड का एक पैकेट दिया जाता है। यहाँ दुकानों पर ब्रेड और खाने की बाकी चीज़ें तो हैं, लेकिन लोग बढ़ती कीमतों के कारण उन्हें खरीद नहीं पाते। हजूर अब्बास छह बच्चों की माँ है। एक बच्चे को जन्म देते वक्त आई दिक्कतों के कारण वो चल नहीं सकती। वो अपनी बहन के साथ रहती हैं, जिनके खुद के भी सात बच्चे हैं।
والله على حسب الظروف أو
वो कहती हैं, जंग की शुरुआत में ही हमारे पिता पकड़े गए थे। हम तभी से बेघर हैं। हम यहाँ सिर्फ नाश्ते के लिए आए हैं और फिर दोबारा खाना ढूंढना होगा। कभी खाना मिलता है, कभी नहीं।
دي وجبة بس حقت الفطور بس.
आखिर में ये दो छोटे लड़के आए जो काउंटर तक ठीक से पहुंच भी नहीं सकते।
ये इंतज़ाम सोहनदार अब्दुल वहाब ने किए हैं। वो पेशे से वकील हैं और यहीं रहते हैं। हम एक युद्ध क्षेत्र में हैं, आप कभी इस जगह को छोड़ेंगे?
जब आप लोगों की ज़रूरतों को देखते हैं तो आपको ताकत मिलती है कि आप इनकी मदद कर सकते हैं। और जब आपको ये पता होता है कि लोगों को आपकी ज़रूरत है तो उससे डर पर जीत हासिल करने में मदद मिलती है।
आज किस्मत ने नाजी का साथ नहीं दिया। खाना खत्म हो गया और उन्हें लौटना पड़ा। ये साफ है कि उन लोगों को मदद की सख्त ज़रूरत है जो चाहते हैं कि मदद की जाए, मगर उन्हें लग रहा है कि उन्हें भुला दिया गया है।